तो एपेसोड 1 के पार्ट 2 में दिखाय जाता है कि मिस्टर जायून दोनों को ये पनिश्मेंट देते हैं कि उन्हें बैनल लेकर खड़े रहना था और उन्हें अनाउंस्वेंट रूम में अपलोजी भी बढ़ना था लिंसी बोलती है मैंने तीनों टास्क पूरे कर लिए त तुम दोनों की डिलेशंचिप के बारे में पूरा स्कूल बाते कर रहा है जंग गुष्टे से उठकर वहां से चला जाता है लिंसी भी उसके पीछे आती है और कहती है अफवा जादा दिनों तक नहीं रहेगी लोग सब कुछ भूल जाएंगे इसके बाद वह अपलोजी पढ़ने जाते हैं वहां जंग दिन माफे मांगने के बजाए ये बोलता है कि पढ़ाई की टाइम पे बच्चों से ये सब कराना गलत है तब ही लिंसी उसे ये सब बोलने से रोकती है इसके बाद जंग दिन बोलता है मैं एक चीज़ और क्लियर करना चाहता हूं यह परिसान किया है उसके लिए सौरी वो मुझे नहीं जानता लेकिन मैं उसे जानती हूं किसमत से मैं उस से मिल गई हूं मैं उसके साथ हरो चीज करना चाहती हूं जो मैं चाहती हूं इसके बाद वो यात करने लगती है कि व्योवा reference पापा शेनी बास्कीट पोर फ़राउन पेट कर रहे थे और उसके भाई का a car accident हो जाता है और उसका और गन वो डोनेट कर देते हैं आगे बोलती है मैं उसके साथ हर सूक तूप पाड़ना चाहती हूं मैं हमेसा उसकी दोस्त बने रहना चाहती हूं तब ही जंगजिंग वहां आकर मायक ओफ कर देता है और बोलता है तुम क्या कर रही हो फिर वो देखता है कि लिंशी रो रही है नेक्स्ट सीन में जंगजिंग घर जा रहा था उस टाइम पे भी उसे लिंशी पे बहुत कुस्सा रहा था घर पहुंचका ज मेरा art exhibition खतम हो जाएगा तो मैं तुम्हारे लिए बहुत सारे dishes बनाऊंगी तो पूछती है आज स्कूल के पहला दिन तुम्हारा कैसा था हो बोलती है अच्छा था मेरे teachers और मेरे बेंचमेट बहुत अच्छे हैं जिंग बोलता है उसने आज बहुत सारी problems create की है लिंसी बोलत है क्या वह आज यहीं रहने वाली है कि मॉम बोलती है आज नहीं जब तक उसका समय खत्म नहीं हो जाता हो यहीं रहेगी जंग्जिंग को यह बिल्कुल अच्छा नहीं लगता लिंची उनके बाते सुन लेती है और फिर याद करती है उनके parents बाते कर रहे थे उसके भाई क को हर्ट उनके बच्चे को डोनेट किया गया है इधर जंग्जिंग के मॉम उसे बोलती है वो हमारे दूर की रिष्टदार है उनका हम पर बहुत हैसान है इसलिए वो हमारे घर पर ही रहेगी और तुम्हें घर हो या स्कूल उसका ख्याल रखना है लिंची अपने रूम मे लिःंदर से वो फना ही नरम है तुम्हारे वगल वार रोम उसी का है तुम्हें कुछ भी ज़रूरत होगाय तो तुमसे बोलना वो तुम्हारी एलप करेगा फिर वो वहां से चली जाती है इसके बाद लिंची अपने बैक से खिलोना निकालती है और उससे बाते करती है इसके बाद वो डाइडी पे लिखती है भाई तुम ठीक हो मैं पहली पारा केले घर से इतनी दूर आई हूँ मेरे पास तुमारे दिया हुआ ये टॉय है तुमसे और जंग्जी में बहुत अंतर है वो कभी स्माइल भी नहीं करता उससे दोस्ति करना जितना मैंने सोचा था उससे भी जादा मुस्यल है इसके शुरुआत अच्छी नहीं हुई वो मुझे नफरत करता है लेकिन कोई बात नहीं मुझे यकीन है कि मैं ये जर्णी पूरा करूंगी इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है अगर आपने पार्ट वान अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रेप्शन पर लिंक अवेलेबल है और ये एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं